सो, दोस्तों आज आपके सामने खड़ी है नई नवेली maruti dzire tour S. अभी तक जो गाड़ी हमारे को कॉमर्शियल पर्पस के लिए maruti ऑफर करता था वो वही पुरानी वाली dzire थी और अब उन्होंने 2023 में इसको चेंज कर दिया है। इंजन जो है वो पहले से आपको बड़ा इंजन मिलेगा, बेहतर इंजन मिलेगा और ज़्यादा पावर फिगर्स और ज़्यादा माइलेज भी आपको देगा। ये नई tour s है, ये सिर्फ इसका petrol वेरिएंट है, आप बिल्कुल cng के साथ भी जा सकते हैं। इस petrol वेरिएंट की अब प्राइस हो चुकी है छः लाख इक्यावन हज़ार रुपये एक्स शोरूम, यानी साढ़े छः लाख रुपये एक्स शोरूम। और अगर आप petrol के साथ cng के लिए जाते हैं तो सात लाख छत्तीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम में आपको देने पड़ते हैं। तो ओवरऑल अब आपको टैक्सी के लिए अगर गाड़ी चाहिए तो dzire tour s में आपको क्या कुछ मिलता है, नया क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल से बता दूंगा। एक चीज़ और आपको बता देता हूं कि ऑलरेडी इसके cng वेरिएंट की मैंने वीडियो शूट की है, वो ऑलरेडी चैनल पर है, ऊपर आया बटन में आपको लिंक मिलेगा, आप वो भी जाकर देख सकते हैं। और साथ में ही ये tour s और vxi cng का एक कंपैरिजन वीडियो भी चैनल पर है, आप वो भी जाकर देख सकते हैं। चलिए अब अगर मैं इस गाड़ी की बात करूं तो साढ़े छः लाख रुपए जब आप सुनते हैं और फिर आप इस गाड़ी के ऊपर अगर वो पैसा लगाते हैं पैसा कमाने के लिए, तो मैं इसको वर्थ समझता हूं, क्योंकि यहाँ पर आपको आप ये समझ लीजिए कि जीरो मेंटेनेंस इंजन जिसको हम कहते हैं वो आपको यहाँ पर मिलता है। 1.2 लीटर का यानी 1200 सीसी का एक इंजन आपके पास है जिसको maruti के सीरीज का इंजन कहता है और dual jet dual VVT technology के साथ आएगा। ये गाड़ी आपको petrol में लगभग 23 किलोमीटर प्रति लीटर की एवरेज जो है माइलेज वो आपको देगी, ऐसा कंपनी क्लेम करती है, बट 20-21 का माइलेज ये गाड़ी आपको आराम से देगी। स्पीड लिमिट वाला जो सिस्टम है वो आपको इसमें भी मिलेगा, यानी 80 किलोमीटर से ऊपर की रफ्तार ये tour s मॉडल नहीं पकड़ेगा। सेफ्टी फीचर कुछ बढ़ चुके हैं, कुछ अभी भी कमियां हैं, तो वन बाय वन सब चीज़ों की बात करेंगे। सबसे पहले तो अब अगर आप गाड़ी का फ्रंट फेशिया देखेंगे तो ये जो अभी तक हमारे को dzire मिलती थी अब उससे मैच हो चुका है tour s, जो इसका एल एक्स आई मॉडल था आप ये समझ लीजिए वही आपके सामने खड़ा है। हेडलैम्प आपको यहाँ पर मिलते हैं normal reflector base, halogen, low beam high beam दोनों के लिए, नॉर्मल टर्न इंडिकेटर है। फॉग लैम्प के लिए आपको यहाँ पर केवल एक हाउसिंग दी गई है, इस मॉडल में कंपनी आपको फॉग लैम्प जो है वो ऑफर नहीं करती है। अगर आप फॉग लैम्प की थोड़ी सी साइड में देखेंगे तो ये आपको एक ग्लॉसी सी सिल्वर फिनिश जो है वो ज़रूर देखने के लिए मिलती है। बीच में सुजुकी का लोगो है, जो इसकी ग्रिल है वो थोड़ी सी मैट सी फिनिश के साथ आपको मिलती है और ग्रिल की आउटलाइन जो एरिया है वो आउटर एरिया में भी सेम उसी तरीके की सिल्वर ग्लॉसी फिनिश जो है वो आपको मिल जाती है। हुड के ऊपर कोई क्रीजेस वगैरह आपको यहाँ पर नहीं मिलती। अब आप आइए इस गाड़ी की साइड प्रोफाइल में, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल डिज़ायर की यानी इस टूर एस की लेंथ है 3995 mm, यानी एक compact sedan है, लेकिन ये गाड़ी स्पेस काफ़ी अच्छा ऑफर करती है नो डाउट। 1515 mm की इस गाड़ी की ओवरऑल हाइट जो है वो है और 2450 mm का व्हील बेस है। व्हील बेस यानी इस पहिए यानी अगले से पिछले पहिए के बीच का जो गैप है वो 2450 mm का है। इसकी वजह से भी एक काफ़ी बढ़िया स्पेस जो है वो आपको कैबिन में मिलता है। वैसे भी maruti ने स्पेस मैनेजमेंट जो है वो ऑलमोस्ट बढ़िया कर रखा है। टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ फेंडर के ऊपर मिलेगा। ORVM जो है इसके ना तो ये इलेक्ट्रिकली एडजस्ट होते हैं ना फोल्ड होते हैं। ब्लैक कलर के हैं, रगेड सी ब्लैक्ड आउट फिनिश जो है वो आपको मिलेगी और साथ में ही डोर हैंडल्स भी आपको सेम उसी तरीके के यानी ब्लैक फिनिश के साथ मिलेंगे। इस ORVM के बारे में जो चीज़ मुझे सबसे बुरी लगी ना वो ये है कि आपको इसको मैनुअली इस तरीके से फोल्ड तो करना ही है, आपको एडजस्ट भी ऐसे करना है। अंदर आपको यहाँ पर कोई टॉगल जो है इवन वो भी नहीं दे रखी है, एटलीस्ट वो टॉगल होनी चाहिए थी अगर आप इसे इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट नहीं दे रहे थे तो, लेकिन वो चीज़ मैं यहाँ पर डेफिनेटली मिस कर रहा हूँ। ग्राउंड क्लियरेंस 163 mm की है इस गाड़ी की। ओवरऑल अब आप पीछे यहाँ पर आएंगे तो ये है इसकी फ्यूल फिलिंग लिड। ये petrol वाला ही ऑप्शन है, अगर आप cng के साथ जाएंगे तो भाई कोई सुधार नहीं है। यहाँ पर जो है वो आपको इसकी एक लिड मिल जाएगी, यानी वो कैप वाला सिस्टम आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, अंदर नहीं दिया गया है। चलिए अब आप आइए इसकी पीछे की प्रोफाइल में। गाड़ी अगर मैं पीछे से बात करूं तो बड़ी सॉर्टेड सा जो डिज़ाइन है वो आपको देती है। हालांकि जो पहले वाली टूर थी वो आगे से ज़्यादा अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन पीछे से सॉलिड लगती थी। ये थोड़ा सा आगे से एक रिफ्रेशिंग लुक है, लेकिन पीछे से गाड़ी अच्छी लगती है, लेकिन वो सॉलिड अपीयरेंस जो पहले वाली गाड़ी में था वो चीज़ यहाँ पर मैं मिस करता हूँ। पीछे बम्पर के ऊपर आपको चार पॉइंट्स मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के, नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स मिलेंगे, ऊपर टूर एस जो है उसका डीकेल दिया गया है, सुजुकी का लोगो है, एक बड़ा चौड़ा सा क्रोम का बार आपको यहाँ पर मिलेगा जो end to end tail lamps के बीच में कनेक्ट हो रहा है। टेल लैम्प की अगर मैं बात करूंगा तो ऑलवेज ऑन मोड में ये ऐसे शेप में जलती है, आप इसे छोटा एल कह लीजिए, इस तरीके से जलेंगी ये, ऑलवेज ऑन मोड में अच्छी लगती है। ये ऊपर जो कुछ बल्ब्स आप देख रहे हैं ये एलईडी है, जब आप ब्रेक प्रेस करेंगे तो ये एलईडी लैंप है। और यहाँ पर भी आपको स्टॉप लैंप हाई माउंटेड जो है वो भी एलईडी में दिया गया है, ब्रेक प्रेस करने पर वो भी जलता है। इंडिकेटर अभी आपके सामने जल रहा है, रिवर्स लैंप जो है वो यहाँ पर दिया गया है। पीछे वाली विंडशील्ड पर कोई डिफॉगर नहीं है, नॉर्मल एंटीना जो है वो आपको यहाँ से विजिबल हो जाएगा। अब एक और इसका आप कमी सुनिए कि इस गाड़ी में आपके पास इसकी बूट खोलने के लिए कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, केवल एक ऑप्शन है। चाबी आप यहाँ पर लगा नहीं सकते हैं, कोई चाबी लगाने वाला जुगाड़ आपको नहीं दिख रहा होगा। दूसरी चीज़, कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन जो है वो भी आपको यहाँ पर नहीं दिया गया है, यानी अगर आपको इस गाड़ी का बूट खोलना है तो आपके पास केवल एक ऑप्शन है और वो एक ऑप्शन है यहाँ पर। जब आप आगे आएंगे ड्राइवर सीट के पास, यहाँ पर आपको ये दिया गया है, आप यहीं से इसकी बूट और फ्यूल फिलिंग लिड जो है आप उसे खोल सकते हैं, ये इकलौता ऑप्शन है।
बूट आप खोलेंगे तो ये है बूट स्पेस। अगर आप cng के साथ जाते हैं तो भाई साहब बूट स्पेस नाम मात्र का रह जाता है, लेकिन यहाँ पर बूट स्पेस काफ़ी अच्छा है। नंबर की बात करूंगा तो 378 लीटर का बूट स्पेस आपको मिलता है। लोडिंग लिप जैसी compact sedan में होती है एज इट इज़ है, मतलब कोई ज़्यादा ऐसा कुछ आपको यहाँ पर डिसएडवांटेज नहीं। थोड़ा बहुत अगर हैवी बैग भी होगा तो आपको इतना लिफ्ट करने के बाद आप अंदर ईजिली रख सकते हैं। टेल गेट पर कवरिंग मिलेगी नहीं, इस तरीके से वायर वगैरह जो है और ये लॉक का जो मैकेनिज्म है ये यहाँ पर आपको इस तरीके से थोड़ा सा एक्सपोज्ड विजिबल होता है। नीचे मिलेगा आपको यहाँ पर spare wheel, normal steel wheel है, आर फोर्टीन साइज का आपको मिलेगा। टायर की प्रोफाइल 165/80 आर फोर्टीन है, जेके का टायर है। और यही चीज़ आपको यहाँ पर भी देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सेम आपको नॉर्मल सा एक स्टील व्हील मिलेगा, जेके के टायर्स मिलेंगे, सेम प्रोफाइल है, यानी साइज जो है वो बिल्कुल इक्वल आपके लिए रहने वाला है। आगे आपको मिलती है डिस्क ब्रेक, पीछे आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स जो है वो ऑफर की जाती हैं। और अब अगर मैं चाबी की बात करूं तो ये है गाड़ी की चाबी। चाबी आपको फिजिकली इस तरीके से लगानी पड़ेगी और जब आप इससे अपनी गाड़ी को लॉक करेंगे, अभी मैंने ये ड्राइवर साइड का जो डोर है इसको लॉक कर दिया, लेकिन सारे दरवाजे लॉक नहीं होंगे। ये देखिए, यानी पीछे वाला दरवाज़ा जो है वो अभी भी खुला है, तीनों दरवाजे खुले हैं, सिर्फ आपका ड्राइवर साइड का जो डोर है वही आपका केवल लॉक होगा। अगर आपको पूरी गाड़ी लॉक करनी है तो आपको एक एक करके पहले सारे दरवाजे लॉक करने पड़ेंगे, वही देसी जुगाड़ से, उसके बाद ही आपकी जो प्रॉपर गाड़ी है वो लॉक हो जाएगी। चाबी निकाल लेते हैं और यहाँ पर अब आप आइए अंदर। अच्छी चीज़ यह है कि अब आपको इस टूर मॉडल में कंफर्ट पहले वाली टूर से ज़्यादा मिलेगा। सीट्स की कुशनिंग अगर मैं बात करूंगा तो ये काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो चुकी है। बढ़िया यहाँ पर आपको सीट्स की कुशनिंग जो है वो देखने के लिए मिलती है। हेडरेस्ट हालांकि यहाँ पर है फिक्स्ड, एडजस्टेबल आपको नहीं दिए गए। फिक्स्ड हेडरेस्ट जो है वो आपको आगे देखने के लिए मिलेंगे, पीछे भी फिक्स्ड ही रहने वाले हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे हेडलाइट लेवलर है, ट्रैक्शन बंद करने का बटन जो है आपको ऑन या ऑफ करना है वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। डोर पैड के ऊपर कोई पावर विंडो नहीं आती, तो कोई पावर विंडो के कंट्रोल नहीं है। चारों ही विंडोज आपको इस तरीके से मैनुअली रोल अप और रोल डाउन करने के लिए यहाँ पर आपको लीवर्स मिल जाएंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये केवल स्पीकर की ग्रिल है, इसमें स्पीकर नहीं है, क्योंकि टूर मॉडल में आपको कंपनी कोई म्यूजिक सिस्टम ऑफर नहीं करती है। तो जब म्यूजिक सिस्टम नहीं दे रही है तो फिर स्पीकर देने का कष्ट क्यों करेगी। जब आप म्यूजिक सिस्टम इसका लेंगे आप डेफिनेटली एसेसरीज में भी ले सकते हैं और आफ्टर मार्केट भी, तो स्पीकर्स आपको खुद लगवाने पड़ेंगे, स्पीकर्स नहीं है। बॉटल होल्डर है, थोड़ा स्टोरेज स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ग्रैब हैंडल है। ये जो हाथ रखने के लिए आपको प्रॉपर पार्ट है ये सब हार्ड प्लास्टिक है, कहीं कपड़ा या फिर सॉफ्ट टच जो लेदर रिलेटेड मटेरियल्स होता है उसका यूज नहीं किया गया।
ओनली बीच कलर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। सेम कलर आपको ऐसे ही डैशबोर्ड के ऊपर थोड़ा ब्लैक। ओवरऑल कलर की अगर मैं बात करूंगा तो कॉम्बिनेशन डैशबोर्ड का सुंदर लग रहा है, नो डाउट। अब यहाँ से लगाते हैं चाबी और फिर आपको इंटीरियर में क्या कुछ मिलता है अब उसकी बात करते हैं। तो यहाँ से आ जाइए आप कैबिन के अंदर। कैबिन के अंदर जब आप स्विच होते हैं तो ये इसका steering व्हील है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। फ्लैट बॉटम जरूर है, थ्री स्पोक का steering व्हील है, एयरबैग मेंशन हुआ हुआ है। एयरबैग आपको को ड्राइवर साइड में भी मिलेगा, यानी टोटल दो एयरबैग आपको मिलेंगे। steering में यहाँ पर एडजस्टमेंट जो है वो आपको मिल जाता है इस तरीके से टिल्ट, यानी आप इसकी हाइट जो है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। इस साइड आपको जो है वो प्रॉपर स्टॉक मिलेगा वाइपर का, और इधर आपके पास हेडलैम्प का स्टॉक जो है वो आप देख सकते हैं। सामने क्लस्टर की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें टैकोमीटर आपको नहीं मिलता, ओनली analog based speedo meter है। ये बीच में एमआईडी एक छोटी सी आपको विजिबल होगी जहां पर टाइम, इधर petrol की जो आपकी फ्यूल की गेज है वो, टोटल ऑडोमीटर्स। इस स्टिक से आप ट्रिप ए ट्रिप बी इन चीज़ों को जो है वो आप रीसेट कर सकते हैं या फिर एडजस्ट कर सकते हैं। दूसरी साइड में जब आप स्विच होंगे तो रेंज गाड़ी अभी कितनी और चलेगी, प्रेजेंट टाइम में गाड़ी आपको क्या फ्यूल इकोनॉमी दे रही है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से विजिबल हो जाएंगी। साइड्स में कुछ यहाँ पर आपको वार्निंग लाइट्स, लेकिन पर्सनली अगर मैं आपको बताऊं ये क्लस्टर मुझे थोड़ा खाली खाली सा लग रहा है। यहाँ पर अगर थोड़ा सा कोई speedo meter डिजिटल कर दिया जाता या टैकोमीटर दे दिया जाता तो वो ज़्यादा बेटर हो सकता था। यहाँ पर ये थोड़ा सा आपको जो साइडों की जगह है बड़ी अजीब सी खाली सी जो है वो आपको दिखाई देती है। उसके बाद अगर मैं डैशबोर्ड की बात करूं तो डैशबोर्ड ओवरऑल काफ़ी सॉर्टेड है, बढ़िया है, मतलब बोरिंग डिज़ाइन बिल्कुल नहीं है। थोड़ी सी सैटिन सी फिनिश आपको यहाँ पर भी मिलेगी, हैजार्ड लैम्प का स्विच मिलेगा, साइड वाले एसी वेंट्स आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर कोई म्यूजिक सिस्टम आपको मिलता नहीं है, मैनुअल आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक एसी नहीं मिलता, यानी मैनुअल एसी का जो सेटअप है वो आपको मिलेगा। इधर आपके पास नीचे एक 12 वोल्ट का power socket है, बाकी कोई यूएसबी पोर्ट या फिर ऑक्स के लिए पोर्ट नहीं है। स्टोरेज स्पेस अच्छा है, दो कप होल्डर्स आपके पास हैं, फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन आपको मिलता है। इसकी साइड में भी थोड़ी सैटिन सी फिनिश आपको देखने के लिए मिलेगी। पार्किंग ब्रेक है यहाँ पर, और पीछे आपको केवल एक ये कप होल्डर मिलेगा, कोई एसी वेंट्स नहीं है, कोई चार्जिंग पोर्ट्स आपको पीछे नहीं मिलेंगे। ऊपर आ जाइए, ऊपर जब आप स्विच होते हैं तो वाइजर के ऊपर कोई वैनिटी मिरर वगैरह नहीं है। इस तरीके से आपको बिल्कुल सिंपल सा आईआरवीएम मिलेगा, कोई मैनुअल डे एंड नाइट भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है। इधर आपके पास ड्राइवर साइड में भी सिर्फ एक ही सिंपल सा वाइजर रहने वाला है, कोई टिकट होल्डर वगैरह आपको एज इट इज यहाँ पर ऑफर नहीं किया गया। यहाँ पर कोई कैबिन लाइट वगैरह रीडिंग लाइट नहीं है, सिर्फ एक सेंटर में आपको ये रीडिंग लाइट मिलेगी जो कि हाइलोजन बेस है। रूफ टॉप के ऊपर ग्रैब हैंडल्स जो है वो आपको फोल्डेबल इस तरीके से दिए गए, जो कि एक अच्छी चीज है। सीट बेल्ट की हाइट फिक्स है, हेडरेस्ट ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। Notice maximum speed limit eight to eighty kilometre per hour, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। और यहाँ है इसका ग्लव बॉक्स। ग्लव बॉक्स का साइज मैं कहूँगा कि ओके है, ऐसी कोई खास दिक्कत आपको फिलहाल यहाँ से होने वाली नहीं है।
नीचे भी अगर आप देखेंगे तो प्रॉपर डेड पैडल है यहाँ पर। एबीसी तीनों पैडल के बाद भी एक अच्छा यहाँ पर आपके पास डेड पैडल है, ताकि आप इजीली अपने पैर को यहाँ पर रेस्ट भी करवा सकते हैं, कोई इशू उससे रिलेटेड नहीं होगा। गाड़ी में स्पेस के मामले में तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है। सीट्स में कंफर्ट अच्छा है, अंडर थाई सपोर्ट अच्छा है, कुशनिंग अच्छी है, सीट्स आपको साइड से होल्ड अच्छे से कर लेती हैं, यानी बैठने उठने में तो आपको गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन कुछ कॉमन चीज़ें ऐसी हैं जो आप यहाँ पर मिस करेंगे। ओ आर वी एम आपको एडजस्ट करना है तो भाई साहब शीशा खोल के ही आपको वो सब करना पड़ेगा। शीशा खोलने के लिए आपको यहाँ पर इसको घुमाना पड़ेगा, पावर विंडोज़ नहीं है, तो वो कुछ चीज़ें आप यहाँ पर मिस करेंगे। कोई steering माउंटेड कंट्रोल्स आपको नहीं मिलते, जबकि टैक्सी बंदा वो चलाता है, देखिए ड्राइवर बंदा जिसने दिन रात चलना, उसका कोई चलने का टाइम नहीं है और बहुत बार उसको फ़ोन उठाना है, करना है, कोई इमरजेंसी कॉल्स हैं, बहुत कुछ है। एटलीस्ट यहाँ पर वो जुगाड़ होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। चलिए अब बात करते हैं जरा सेकंड रो की। सीट को मैक्सिमम पीछे रहने देते हैं क्योंकि डिज़ायर के स्पेस को बताने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हमें पता है कि स्पेस गाड़ी अच्छा ऑफर करती है। यहाँ पर पीछे आपको क्या मिलता है वो देखिए, हेडरेस्ट जो है ये इस तरीके से फिक्स्ड है, एडजस्टेबल नहीं है। यहाँ पर बाजी मारती है हुंडई की ऑरा का बेस मॉडल, लगभग सेम प्राइस में आता है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर उसमें आपको हेडरेस्ट एडजस्टेबल मिलते हैं, यहाँ नहीं है। आइसोफिक्स सीट्स के माउंट यहाँ पर इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। साइड वाले पैसेंजर्स के लिए इस तरीके से थ्री पॉइंटेड, बीच वाले पैसेंजर के लिए लैप बेल्ट, पीछे भी रूफटॉप के ऊपर जो हैंडल्स हैं वो फोल्डेबल हैं। लाइट मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दी। कोई यहाँ पर आपको एसी वेंट्स वगैरह मिलते नहीं हैं और हम्प जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि हम्प नहीं है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे same as it is door trim आपको मिलती है, कुछ उसमें फेर बदल नहीं है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये चाइल्ड सेफ्टी लॉक वाला जो पुर्जा है ना भाई साहब, वो भी यहाँ से हटा दिया है। तो यार इतनी भी क्या मतलब, चलो फिलहाल यहाँ पर अब आ जाइए और यहाँ से खोलते हैं इस गाड़ी का इंजन पे। फिर बात करते हैं कि इंजन के मामले में जो maruti ने आपको नया इंजन दिया है, जो अभी तक जैसे dzire में आता था, वो है ये। ये है maruti का के सीरीज 1.2 लीटर का dual jet dual VVT trans engine, five speed manual transmission के साथ आता है। इसके साथ कंपनी क्लेम करती है कि आपको ये गाड़ी petrol में 23 किलोमीटर तक का एवरेज देगी, 20-21 भी देती है तो कोई बुरा नहीं है। उसके बाद प्रॉपर इंसुलेशन आपको ऊपर देखने के लिए मिलेगी हुड में, फायरवॉल के ऊपर प्रॉपर कवरिंग आपको देखने के लिए मिलेगी। प्लेसमेंट्स ऑलमोस्ट सब आपको यहाँ पर नीट देखने के लिए मिलती हैं, नो इश्यूज। नीचे भी आपको प्रॉपर अंडर बॉडी कवर जो है यानी प्रोटेक्शंस जो है वो यहाँ पर फिलहाल दी हुई हैं। तो ये काम तो खैर maruti ने बढ़िया किया। चलिए अब इस इंजन की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो पहले जो टूर में इंजन आता था वो जनरेट करता था 95 एन एम का टॉर्क, ये जनरेट करता है 113 एन एम का टॉर्क, तो टॉर्क बढ़ गया।
दूसरी चीज़, ये इंजन आपको 88 पॉइंट कुछ bhp की लगभग पावर जो है वो जनरेट करके देता है। एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं आ रहा, अप्रॉक्सीमेटली 88। तो एक बढ़िया पावर और एक बढ़िया टॉर्क जो है वो डेफिनेटली जनरेट करता है। और maruti की गाड़ी अपनी डुअल जेट और डुअल वीवीटी टेक्नोलॉजी की वजह से भी अच्छा फ्यूल इकोनॉमी निकालने में कैपेबल है। सेम चीज़ dzire के साथ भी होती है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो एक बहुत ही सेंसिबल ऑप्शन है अगर आपको गाड़ी से पैसा कमाना है। साढ़े छः लाख रुपए में बहुत ही सुपीरियर सी सेडान, जिसको हम कहते हैं ना compact sedan, वो आपको मिल जाती है। हालांकि अगर आपका बजट है तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप vxi के लिए जाइए। vxi में आपका लगभग पचानवे हज़ार रुपये एक्स्ट्रा जाता है, 95,000, लेकिन बहुत कुछ एक्स्ट्रा मिलता है, बहुत कुछ रियलिटी में। एंड स्क्रीन पर भी, ऊपर आई बटन में भी आपको दोनों जगह वीडियोस का लिंक मिलेगा, आप जाकर एक बार देखना। होप सो उस वीडियो से भी आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। वैसे पूरी कोशिश की है कि यहाँ पर भी क्लियर हो जाए। फिर भी अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, बिल्कुल आप वहाँ पर अपने क्वेश्चन पुट अप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bhaiyaji Gadi, बहुत जल्द मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में। धन्यवाद।